नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel technical jaik में। आज के इस वीडियो में आपको क्या मिलने वाला है वो तो आपने थंबनेल में जान ही लिया होगा। जी हाँ, तो भाई बिहार में किसी भी ज़मीन का रजिस्ट्रेशन का जो है कॉपी, नकल, केवाला का नकल, ये सब निकालना काफ़ी ज़्यादा टफ है यार। खुद मैं पिछले दो महीने से यहाँ फंसा हुआ हूँ इसी काम के लिए, और जिसका मेन कारण है कि मैं वीडियो कंटिन्यू नहीं कर पा रहा था। और भाई सच बताऊं तो काफ़ी एक्सपेंसिव हो गया है मेरा ये नकल निकालना, ये रजिस्ट्रेशन की कॉपी निकालना, क्योंकि कचहरी में होता क्या ना यार कि बहुत तरह के बंदे मिलते हैं, ये खर्चा दो वो खर्चा दो, वो बोलेगा मैं फ़ाइल लेके आया हूँ ऑफिस से तो मेरे को पाँच सौ रुपये दे दो, वो कहेगा मैं ढूंढा हूँ मोहर मार के दिया हूँ तो मुझे हज़ार रुपये दे दो, पाँच सौ उसको दो, हज़ार उसको दो, चाय नाश्ता खर्चा, बहुत तरह का एक्सपेंस आ जाता है और आपको काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ जाता है वो निकालना। तो मैंने सोचा यार ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि ऑफलाइन ही केवल ये काम होता हो, क्या ऑनलाइन भी हो सकता है? तो मैंने इस पर थोड़ा सा रिसर्च करना शुरू किया और ऑफिशियल वेबसाइट में मैंने काफ़ी मेहनत करके यह पता लगा कि हाँ भाई वाकई ऑनलाइन हम कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको मैं स्टेप बाय स्टेप पूरी डिटेल के साथ दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपने आ, किसी भी ज़मीन का केवाला रजिस्ट्रेशन की कॉपी को निकाल सकते हैं। तो बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करें, आखिरी तक देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को बिल्कुल दबाएं, क्योंकि हमारे चैनल पे इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए आते रहते हैं। तो चलिए हम लोग लैपटॉप स्क्रीन पर चलते हैं और जानते हैं कि किस तरह से हम लोग यह काम कर सकते हैं। तो हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन पे और यहाँ पे हम ओपन करेंगे क्रोम ब्राउज़र। आप भी अपने मोबाइल हो या लैपटॉप हो, वहाँ पे आप क्या करेंगे, क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे और क्रोम ब्राउज़र में आपको करना क्या है, bhumi jankari. जी हाँ, bhumi jankari आपको टाइप करना है और bhumi jankari टाइप करने के बाद एंटर बटन प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शंस आ जाने वाला है। सेकेंड ऑप्शन आप देख पा रहे हैं, advance search property registration detail of Bihar. ठीक है, तो इस वाले ऑप्शन को आपको क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको property registration detail of Bihar का ऑफिशियल वेबसाइट मिलने वाला है, जहां से आप अपना केवाला का डिटेल सर्च कर सकते हैं। कुछ इस तरह का वेबसाइट आपके सामने ओपन होने वाला है। ये इंटरफेस है। ठीक है, यहाँ पे आपको जो भी डिटेल्स आपको मालूम है वो डिटेल फिलअप करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, आपका केवाला को जो है आप ढूंढ सकते हैं। ठीक है, ज़्यादा जानकारी नहीं भी है तो आप थोड़ी सी भी जानकारी अगर आपके पास है तो आप उसके मदद से कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन सेगमेंट में बांटा गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं दो हज़ार सोलह से अभी तक, मतलब two thousand sixteen to till, और यहाँ पे दिखा रहा है two thousand six to two thousand fifteen, ठीक है। तो इस डेट का आपको ईयर का जो आपको केवाला मिलेगा। और आप थर्ड ऑप्शन जहाँ तक यहाँ देख सकते हैं प्री कंप्यूटराइजेशन में बिफोर टू थाउजेंड फाइव, मतलब कि दो हज़ार पाँच से पुराना उन्नीस सौ ईस्वी का भी आ, कितना भी पुराना डेटा हो तो आपको यहाँ से मिल जाएगा। चलिए हम लोग क्या कर सकते हैं, थर्ड ऑप्शन में ही चेक करते हैं कोई एक। यहाँ भी आपको जो है दो फाइल दिखा रहा है, फेज़ वन और phase two. Phase phase two में क्या होता है, उन्नीस सौ बानवे नब्बे तक का डेटा मिलता है, उसके पीछे और भी पुराना डेटा देखना है तो आपको फेज़ वन में देखना पड़ेगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, फेज़ टू को सेलेक्ट करते हैं और कोई एक हम ढूंढते हैं डिटेल मिलता है कि नहीं मिलता है, लाइव देखते हैं हम लोग, ठीक है। तो मैं मुझे मुझे कुछ डिटेल पता है तो मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, अपना रजिस्ट्रेशन ऑफिस में सर्च कर लेता हूँ। ये रहा, मैंने अपना रजिस्ट्रेशन ऑफिस सर्च कर लिया और प्रॉपर्टी का लोकेशन भी सर्च कर लेते हैं हम यहाँ से, ठीक है। अगर आपके पास नहीं है तब भी आप सर्च करेंगे तो आपको पूरा ऑल ओवर दिखा देगा। तो ये होगा कि डेटा काफ़ी ज़्यादा मिलेगा, आपको ढूंढना काफ़ी पड़ेगा। जितना ज़्यादा आप डिटेल्स दोगे उतना कम ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोग सर्कल भी ले लेते हैं, सर्कल ले लेते हैं और सर्कल सेलेक्ट करने के बाद क्या होगा ना, कई बार अगर यहाँ पे सर्चिंग जो आप देख पा रहे हैं ये प्रॉपरली अगर सर्च नहीं करेगा तो वहाँ पे सेलेक्ट नहीं करने देगा, अब सेलेक्ट हो जाएगा। देखिए आ गया ऑप्शन, ठीक है। यहाँ से हम लोग सर्कल ले लिए। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, सर्च होने के बाद मौजा ले लेते हैं, ठीक है। तो मौजा जो है हमारा आ, लिस्ट में देख लेते हैं, आ, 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 एल से आएगा, ये रहा, ठीक है, ये रहा साढ़े छः हाथ साढ़े सात हाथ। तो हम लोग कोई एक साल एक ले लेते हैं, लतौना साढ़े छः हाथ ही ले लेते हैं। और यहाँ पे क्या करते हैं, हम सीधा सर्च का ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। तो ये सर्च हो रहा है। सर्च होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे बुक टैप वन में सिक्सटी सेवन केवाला का डिटेल दिया हुआ है। तो हम यहाँ पे सर्च करेंगे, देखिए कितना कम है। अगर वही मैं सिर्फ रजिस्ट्रेशन ऑफिस डालता तो बहुत कम दिखाता। यहाँ पे click here to view detail पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे जो है पूरा डिटेल के साथ दिखाया जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं ये रहा पूरा डिटेल के साथ जो है केवाला का पूरा हिसाब किताब दिखाया जा रहा है, ठीक है। आप इसी में आपका जो भी होगा आप ढूंढ सकते हैं। ये जैसे कि पार्टी का नाम है, ठीक है, आप देख सकते हैं पूरा detail, serial number, deed number, token number, registration year, किस रजिस्ट्रेशन में आ, आपने या आपके बाप दादा ने ज़मीन बेचा है उसका या ख़रीदा है वो ईयर दिखा रहे हैं। यहाँ पे पार्टी नेम, यहाँ पे देख सकते हैं पार्टी नेम में आपको एक्स एक्स एग्जीक्यूटेंट दिखा रहे थे। एग्जीक्यूटेंट मतलब होता है बेचने वाला, और क्लेमेंट देख सकते हैं आप, ये जो क्लेमेंट दिखा रहा है इसके बाजू में, क्लेमेंट का मतलब होता है खरीदने वाला, ठीक है ना। तो एग्जीक्यूटेंट और क्लेमेंट, ठीक है, क्लेम करने वाला। और यहाँ पे उनका जो भी सरनेम हो, या जैसे कि बिहार में पेसर बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे प्रॉपर्टी का डिटेल दिखा रहे हैं, सर्कल हो गया, मौजा हो गया, खाता कितना है, प्लॉट संख्या कितना है और एरिया कितना बेचा गया है या ख़रीदा गया है, वो डिटेल आपको दिखाया जाएगा। तो ये आपको शॉर्ट फॉर्म में दिखा रहा है, आपको पूरी डिटेल में जानना है ना, एक फ़ाइल की तरह आपको देखना है तो आपको क्या करना है, सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हैं आ, जो फर्स्ट सेकंड रो है वहाँ पे आपको व्यू डिटेल का ऑप्शन दिखा रहा है, ये वाला, ठीक है। आप व्यू डिटेल पे जैसे क्लिक करते हैं तो आपको एक अलग टैब खुलेगा वहाँ पे, और उस अलग टैब में आपको कंप्लीट डिटेल दिखाया जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं ये फाइल, तो ये होता क्या है, ये इसे हम बोलते हैं चिरकुट, ठीक है। ये चिरकुट होता है, ठीक है। इसी के मदद से आप जो है केवाला का कॉपी ईजिली निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आप इस चिरकुट में आप देख सकते हैं सब कुछ डिटेल में दिया हुआ है। यहाँ पे चौहद्दी भी दिया हुआ है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ में किसका किसका ज़मीन है, ठीक है ना, कितना डेसिमल बेचा गया है, सब कुछ। और यहाँ पे एक देख सकते हैं P D F file not available, इसका क्या तात्पर्य होता है, देखिए बहुत कम लोग बताते हैं इसका मतलब। P D F file not available का ये मतलब होता है कि आपका जिस एरिया का ज़मीन है ना, उसमें कुछ भी अगर लोचा होगा, कुछ भी प्रॉब्लम होगा ना, आपका ही नहीं बल्कि उस एरिया में, उस खाता खेसरा में किसी का भी ज़मीन में कुछ भी प्रॉब्लम आता है ना, होता है वो फाइल अपलोड नहीं किया जाता है उस केवाला का। तो आपको ये चिरकुट मिलता है और इस चिरकुट को आप ले जाएंगे कचहरी में और वहाँ से आपको केवाला दिया जाएगा, ठीक है। तो अगर सिंपली आपको मान लीजिए केवाला का कॉपी इसलिए निकालना है, नकल इसलिए निकालना है कि सिर्फ हमको ज़मीन नापाना है, तो ये चिरकुट काफ़ी है आपके लिए। आप उतना से ज़मीन को नापी करके, और कोई अगर मान लीजिए आपका रेस्ट ज़मीन कुछ दबा के रखा है या कब्जा करके रखा है तो आप उसको अपना निकाल सकते हैं। तो ये हम सिंपली प्रिंट पे क्लिक करेंगे, प्रिंट पे क्लिक करने के बाद आपको ये पी डी एफ बनाने का ऑप्शन दे देगा। तो बहुत ही आसान है निकालना, और मच बेटर कि अगर आपके पास ज़्यादा डिटेल हो तो बहुत अच्छा है। तो मैं क्या करता हूँ ना, अभी सारा डेटा हटा देता हूँ, ठीक है। मेरे पास कुछ भी अवेलेबल नहीं है, बस मुझे रजिस्ट्रेशन ऑफिस किसी तरह से पता है कि हाँ फलाने रजिस्ट्रेशन ऑफिस में। मैं क्या करता हूँ, रजिस्ट्रेशन ऑफिस ले लिया और यहाँ पे नाम लिख देता हूँ मैं, ठीक है। मुझे नाम भी याद है, ठीक है। तो यहाँ पे नाम सर्च कर लेते हैं, चाहे आप खरीदने वाले का नाम सर्च कीजिए या बेचने वाले का, ठीक है। दोनों पार्टी नेम में दोनों का किसी एक का नाम आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक क्या करूँगा, एक नाम फीड कर देता हूँ मैं भी, और उसके बाद सर्च करते हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे सर्च कर दिया, एक राजेंद्र लिख दिया मैंने। अब ढूंढते हैं राजेंद्र नाम से कोई केवाला मिलता है या नहीं मिलता है। आपका जो भी पार्टी का नाम होगा आप नाम से सर्च कर लेना। आप देख सकते हैं यहाँ पे बुक टाइप वन में थर्टी सेवन केवाला दिखाया राजेंद्र के नाम से। अब राजेंद्र चाहे तो टाइटल भी हो सकता है या फिर फर्स्ट नेम भी हो सकता है, है ना। तो चलिए देखते हैं इसमें मिलता है कि नहीं मिलता, कितना राजेंद्र मिलता है इसमें। थर्टी सेवन राजेंद्र है। तो अब देखते हैं, देखिए जैसे कि बहुत सारे का है, पेशर भी मतलब कि टाइटल भी राजेंद्र में आ रहा है, है ना। और खरीदार बेच बेचने वाला ये सब देखिए राजेंद्र प्रसाद यादव, है ना। तो इस तरह से बहुत सारा हमको डिटेल दिखा रहा है और हम इस तरह से भी सर्च कर सकते हैं। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन ऑफिस और नाम याद है, स्पेलिंग याद है कि किस स्पेलिंग से मतलब क्या होता है ना, कई बार पुराने ज़माने में नाम जो फीड करते हैं ना, स्पेलिंग का काफ़ी मिस्टेक हो जाता था, तो इस वजह से भी हम लोग सर्च नहीं कर पाते। तो ये बहुत ही आसान तरीका है। देखिए इस तरह से आप अपना केवाला का चिरकुट निकाल के कचहरी में जाके बहुत ही आसान तरीके से निकाल सकते हैं, अदरवाइज़ आपको बहुत परेशानी होगी।
तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।